गण्गासिंग अधनिक राजस्थान के निर्माता महाराजा गण्गासिंग महाराजा गण्गासिंग तरहर गंगे 1818 से 1941 तक ठीक है 1941 जब्यारीस के दो या 41 जब्दो एकिबाद गंगा सिंह का बड़ा कम तो गंगा सिंध ने खुब अंग्रेजों की सेवा के थी अंग्रेज्ळों का बड़ा दिवाना था और अंग्रेज भी गंगा सिंह के बड़े दिवानी थे इतने दिवाने थे कि जब चीन और अंगरेज्जों का इंगलेंड का युद्ध होता है तो गंगा सिंग इन में बोक्सर विद्रों उता है तो उंटों की सेनिक टुकुडी लेके जाता है गंगा रिसाला अंगरेज्जों के साथ इस सफनिया अकाल के संय इंगि गीड़ा था फैंगरी राजदूतम सेनि में इसु mix ठोडर युद्रों के सवने उटर सेंगल अन्टों पहल कर गेंड़ा और युद्रों सेनिign इक किक ते है श्टार्ट मेरा याम सिसक्वाद हुआ ठीक है बोक्सर मोटष नाको आपने और अठा बोक्सर विद्रेट Pvd 1897 में चीन के बोक्सर विद्रों के समय विद्रों के समय गंगा रिसाला नामक गंगा रिसाला नामक उंट की टुकडी उंटों का दस्ता दस्ता लेकर अंग्रेज्जों का सास दिया अंग्रेज्जों का पाथ दिया और लोजी यहां करें देख लिए स्टा छारा सुनी नानमे में चीन के बक्सर विद्रों के समय गंगा अब देख लेकर अंग्रेज्जों की और गंगा सिंग कि कितनी बनती थे कितना लाड़ प्यार था इनका अब गंगा सिंग ने ये काम किया तो जायर सी बात हा कि अंगरेज भी गंगा सिंग को कुछ ने कुछ ने देते थे पेले क्या देते थे पेले उपादिया देते थे ठीक है तो गंगा सिंग को ने उपादि देदी नाइट कमांडर ओफ इंडियन अंपायर नाइट कमांडर ओफ एंपायर नाइट कमांडर ओफ एंपायर की उपादी दी टको भी उसी चको तो असी चक देँ ट्फोर्टेट आपको दिया हमने दिया यह होता है अंगा सिंग ने ऐसे नहीं के इंग्रेजियों का साधिया बहुत जगह जनता का भी साधिया था जब ठारा सुनिनान में म सदा वर्थ खोल दिये चारे के लिए पानी के लिए अनाज के लिए यह भी बहुत अच्छा काम किया ऐसी बात ने बहुत सारे काम बहुत अच्छे अच्छे इन्होंने काम किये थे तो गंगा सिंग और गंगा सिंग अंगरेजियों के गोल में समेलन हुए थे तीन गोल मे 33 और 1932 जोलमेश मिलेन में भाए लिया गोलमेय समेलन में भाग लिया जीनों गॉलमेश मिलमय भाग लिय इतना देखो ये था जुरूरी नहीं कि वो खुद बाद ले ये जुरूरी नहीं कि उसका कोí प्रतिनीदी भाँ पुझे लंगे के मुनम भाई मेहता थे वो गै थे 1922 में थे बनी सो बटेस में वह खुद नहीं गिए थे मुनम भाई महता गई लुब pseudo महता हमां को प्रांगत अब आधुनिक्र द custard राजस्थान का भागिरत केते हैं क्यों तो je अधुनिक राजस्थान का भागिरत या सिदा कहते हैं राजस्थान का भागिरत कहते हैं भी अधुनिक तो बैरो सिंग जी को कहते हैं राजस्थान का भागिरत सिदा आजए राजस्थान का भागिरत फिक है क्यों कहते हैं क्योंकि 1921 से 27 के बीच गंग नहर का निर्मान करव यह विश्व की पहली पक्की नहर थी, सतलज नदी से निकाली गई है, राजस्तान में सिवपूर हेड है, वहां से है यह नहर है, उस अन्ही वाला हेड से निकाली गई है, वहां से सतलज से, और गंगानगर में सिंचाई होती है, आज गंगानगर में गंगनहर से सिंचाई हो में नारेंदर मंदल के पर्थम चांसलर बने थे पर्थम चांसलर कोण से जाथ यह परसन आया हुआ है कि 1921 में नरेंदर मंडल का गठन किया गया उसके पर्थम अद्यक्स या चांसलर को अन्दर को अन्दर गोगा मेडी है और देशनो करनी माता इन दोनों मंद्रों का अधुनिक निर्माता गंगा सिंग को कहते हैं और अपने पिता लाल सिंग के याद मे से लालगड पेलेस का निर्मान भी करवाय था और स्क्यात है है कि सबसे अमीर राजपुतों में इसकों में सबसे अमीर सा सक्थ इसलिए तो इसको अधुनिक रास्तान का अh paved का भागिरत भी कयते हैं और बीकानो भगवान के चली रह ए ये जब 1910 के अंदर बीका निर मे अधुनिक परनाली परधारित न्याय व्यवस्ता स्तापित के गिते उसमें भी गंगा सिंग जी थे वो इतनी बातें याद नी रखने अपने इतनी चीज याद रखने